कि एक क्वेश्चन रिपीटेडली दोबार पुछा हुआ है जून 2012 एंड जून 2011 मैं आपको एक जनरल कंसेप्ट बता रहा हूं देन उसके बाद इसको इन डिसकस करेंगे तो अगर आपको एक ए मैट्रिक्स दी हुई है जसके डाइगनल एंट्रेज सम अल्फा अल्फा स्केर अल्फा टू दी पावर एन माइनस वन एंड वन इस टाइप किये हैं और यहां अल्फा जो है वो एन्न अथ प्रिमिटिव रूट आफ यूनिटी है ठीक है अल्फा इज़ा एन्न अथ प्रिमिटिव रूट आफ यूनिटी और डवल्यू एक वेक्टर दिया जाएगा जिसमें डवल्यू डवल्यू टू डवल्यू एन एन कंपोनेंट्स होंगे ठीक है और सारे डवल्यू एई जो हैं वो क्या होंगे या तो वन होंगे या माइनस वन में से बिलोंग करेंगे ऐसा कुछ गीवन होगा और उसके बाद आपको एक क्वांटिटी पुछी जाती है डवल्यू ओफ ए विच इस स्क्वेर रूट ओफ डवल्यू ए थीटा ए डवल्यू एडव्यू ट्रांसपॉर तो यह एक आपके पास क्वाड़िक फोम है विध रिस्पेक्ट टू दिस मैट्रिक्ष तो यह क्या जेगा आपके पास डवल्यू ओल्यू स्क्वेर ठीक है इंटू यहां जो भी क्वांटिटी है अल्फा प्लस अल्फा स्क्वेर 3 square plus alpha n minus 1 w n minus 1 whole square plus alpha n alpha n की जगे 1 है तो w n w आई सारे या तो 1 या minus 1 है तो ये सारी quantities 1 1 हो जाएगी तो ये alpha plus alpha square plus alpha cube plus alpha to the power n minus 1 plus यह जाएगा और ये क्या है sum of nth root of unity वो हमेशा क्या होता है 0 होता है clear sum of nth root of unity है वो definitely क्या हो जाएगा 0 हो गया तो यहाँ आपका answer जो आएगा वो हमेशा 0 हो आएगा अब आपको जो June 2012 में question दिया हुए उसमें a जो matrix दिया हुई है वो xi inverse 1 xi दिया हुए और ji जो है वो cube root of unity है तो ji inverse को ji square से replace कर दो ठीक है और w जो दिया हुए 1 1 1 वो vector दिया हुए तो यहाँ answer 0 और जो आपका June 2011 का question है उसमें जो a matrix दिया हुए है वो 5 cross 5 दिया हुए वो zeta minus 2 या ji minus 2 minus 1 1 xi and ji square और fifth root of unity दे दिया उसने तो same concept use करना है answer again 0 आएगा ठीक है तो जो आपका June 2011 का question है उसमें a answer और June 2012 का question है उसमें भी answer a आएगा ठीक है तो यह basically इसी concept पे दोनों question repeatedly आए हुए है ठीक है